सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। कई बार क्या होता है कि व्यक्ति जीवन में बहुत पूजा पाठ करता है, havan करता है, पर उसके बाद भी उसके ऊपर जीवन में परेशानियाँ आती रहती हैं, विपदाएँ आती रहती हैं और फिर जब वो उनसे पार पाने के लिए कोई उपाय करता है और फिर भी उसके जीवन में पूजा पाठ करने के पश्चात, उपाय करने के पश्चात भी परेशानी आती है, तो उसके मन में एक शंका आ जाती है, एक डाउट आने लगता है कि क्या ये पूजा पाठ, ये havan और ये उपाय, क्या ये सब कुछ इफेक्टिव नहीं होता है, इसका कोई result नहीं मिलता है। इस बात का जवाब देने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि Pandavos के साथ भी ऐसा ही हुआ था। जब हस्तिनापुर से अलग होकर उन्होंने इंद्रप्रस्थ बनाया था तो वहाँ उन्होंने Rajsuya-Yagna करा और Rajsuya-Yagna में उन्होंने भारतवर्ष के सभी ऋषि मुनियों को, साधु सन्यासियों को बुलाया और दिल खोलकर उन्हें दान दक्षिणा दी गई। सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त में पूजा पाठ और havan हुए। सर्वश्रेष्ठ पंडितों ने जो है सर्वश्रेष्ठ विधि विधान से वो सारा पूजा पाठ और यज्ञ havan किया गया। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने वहाँ लोगों के पाँव पखारे थे, पाँव धोए थे। इसके बाद भी Pandavos के साथ क्या हुआ, उनसे उनका राज्य छीन लिया गया। तो जिस राज्य के लिए उन्होंने Rajsuya-Yagna करा वो राज्य ही उनके पास नहीं रहा, उन्हें उस Rajsuya-Yagna का कोई पुण्य प्राप्त ही नहीं हुआ। ऐसा क्यों हुआ था? इस बात का जवाब देते हैं ऋषि वेदव्यास जी। उन्होंने जन्मेजय को, जो कि अर्जुन के पर पर पोते हैं, उन्हें बताया कि असल में Rajsuya-Yagna के पहले जिन राजाओं को पराजित किया गया था, डिफीट किया गया था, उन राजाओं से फोर्सिबली जो है वो पैसा लिया गया था, बलपूर्वक धन अर्जित किया गया था उन राजाओं से। उन राजाओं ने अनिच्छा से वो धन दिया था और उस धन का उपयोग इस Rajsuya-Yagna में किया गया था, क्योंकि ये धन शुद्ध नहीं था, ये धन बलपूर्वक लिया गया था और इसलिए इस धन से जो कार्य किया गया, जो पूजा पाठ और havan किया गया, उसका कोई पुण्य प्राप्त ही नहीं हो सकता था और इसलिए Pandavos को कोई पुण्य नहीं मिला। साधन की पवित्रता का ध्यान नहीं रखा गया था। हमें जीवन में साध्य के अलावा जो हमारी मंजिल है, जो हमारा एम है, उसको पाने के लिए हम जिन रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं, जिन साधनों का उपयोग कर रहे हैं, we should be very careful about it. हमें उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। अगर साधन पवित्र नहीं है तो फिर साध्य की प्राप्ति भी सुनिश्चित नहीं हो सकती। पैसा तो हम सब कमाते हैं, परंतु पैसे के साथ हम क्या कमा रहे हैं ये देखना बहुत ज़रूरी होता है। पैसे के साथ कहीं हम किसी की बद्दुआएं तो नहीं कमा रहे हैं, पैसे के साथ कहीं हम कोई पाप तो नहीं कमा रहे हैं, ये देखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब जब ज़िंदगी में पैसा कमाएंगे तो उसके साथ पाप नहीं पुण्य कमाएंगे और इस बात का जीवन में हमेशा ध्यान रखेंगे। Thank you.